So hello everyone, welcome back to new video. This is Ayush and आज अपने साथ में है ऑल न्यू स्कॉर्पियो एन का value for money model Z4। तो Z4 के अंदर आप लोगों को क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ। गाड़ी कैसी है, ऑल ओवरऑल सारे जो फीचर्स वगैरह हैं उन सब चीज़ों की डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फ्रंट डिज़ाइन से देखते हैं। लाइक जो लुक्स हैं वो काफ़ी मस्कुलर है, बिग डैडी जो नाम दिया गया है तो डेफिनेटली गाड़ी काफ़ी ज़्यादा बड़ी लगती है। लाइक साइड से भी देख लो, आगे से भी देख लो, कहीं से भी इसको देखते हैं ना तो काफ़ी बड़ी जो है ये दिखाई देती है। रोड प्रेजेंस जो है वो गाड़ी की काफ़ी बढ़िया है। अब स्टार्ट करते हैं कि इस मॉडल के अंदर आप लोगों को जो Z4 model है, यानी कि ये बेस से एक ऊपर वाला मॉडल है, उसके अंदर आप लोगों को क्या कुछ फीचर्स मिल जाते हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को ये जैसे कि नया लोगो तो मिल ही रहा है डेफिनेटली। यहाँ पर ये सिल्वर कलर और ये सिल्वर कलर की फिनिश मिलती है। बाकी ये ब्लैक कलर का एक जो है प्लास्टिक मटीरियल मिलता है फ्रंट ग्रिल के अंदर, और नीचे जो बम्पर है वो भी ब्लैक कलर की क्लेडिंग के साथ में आता है और कुछ इस टाइप का दिखाई पड़ता है। और आगे कोई फॉग लैंप वगैरह नहीं मिलता है। डेफिनेटली हाउसिंग है, आपको चाहे तो बाहर से मॉडिफिकेशन करवा के लगवा सकते हैं। और हेडलैम्प के नाम पे भी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ जो है हेलोजन बल्ब यहाँ पर दिए गए हैं। चाहे हाई बीम की बात करें या लो बीम की बात करें, ये टर्न इंडिकेटर्स जो हैं वो मिल जाते हैं। डीआरएल वगैरह भी जो है वो इस गाड़ी के अंदर नहीं दी गई है। तो बिल्कुल बेसिक सा जो फ्रंट एंड जो है वो इस गाड़ी का रखा गया है। अब आ जाते हैं साइड में और देखते हैं कि साइड में क्या कुछ चीज़ें हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बोनेट है उसकी क्रीजेज जो है वो काफ़ी अच्छी लगती है, जो कि ऑलमोस्ट सेम होने वाली है। आप कोई सा भी मॉडल है Z2 से लेके Z8L तक अगर आप लेते हैं, ऑलमोस्ट सारी बॉडी का जो डिज़ाइन है वो सेम ही आने वाला है। अब यहाँ पर आपको व्हील आर्चेस तो डेफिनेटली मिलती है। अगेन ये जो व्हील आर्चेस हैं ये व्हाइट कलर के साथ में काफ़ी अच्छी लग रही है। और ये जो व्हील है इनके ऊपर आपको व्हील कैप मिलता है स्टैंडर्ड। अभी ये एक्चुअली बिल्कुल ब्रांड न्यू कार है तो सिर्फ एक व्हील में मैंने कैप लगा के आपको बता दिया, ये खुला ही है। लाइक चलो अपन इसमें लगा देते हैं, तो ये अपने हाथ में अभी किसमें लगाना है, अभी तक इसको पूरा फिक्स नहीं करा गया है। बट डेफिनेटली स्टॉक आप लोगों को व्हील कैप जो है वो मिलेगा इस वेरिएंट के साथ में। Z2 अगर आप लेते हैं तो उसमें व्हील कैप नहीं मिलता है, नए लोगों के साथ में आपको ये व्हील कैप मिल जाती है। टायर साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो अराउंड सेवनटीन इंचेस का ये टायर है और टायर प्रोफाइल है two forty five sixty five R seventeen. इसको वापस लगा दें। फ्रंट में ये डिस्क ब्रेक जो है वो लगे हुए हैं, इसको अभी ऐसे ही अटका के रखा है। ये नया लोगो काफ़ी अच्छा है, इधर सस्पेंशन सेटअप वगैरह सब कुछ। और एक चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है कि लाइक ये डीजल इंजन है, ऑटोमेटिक के साथ में आती है। अभी मैं इसको इंजन बे जो है वो खोल के बताऊंगा। यहाँ पर ये जो मटेरियल यूज़ करा है ये नॉर्मल नहीं है, नॉर्मल डायरेक्ट ऐसे प्लास्टिक वगैरह यूज़ नहीं करा है। ये ऐसा करा है कि इसके अंदर का जो एनवीएच है वो कंट्रोल रहे, जो अंदर इंजन में साउंड आता है वो ना आए। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो अगेन पीछे भी डिस्क ब्रेक जो है वो आपको मिल जाते हैं, अगेन काफ़ी अच्छी बात है। बाकी ओवरऑल विंडो एरिया वगैरह काफ़ी बड़ा है। ओवरऑल यहाँ पर ये जो प्लास्टिक वगैरह यूज़ करा है ये काफ़ी बेसिक सा है, लाइक बिल्कुल एकदम बहुत ही ज़्यादा मतलब बोल सकते हैं ना कि यार ठीक है, लाइक वो फील करवाता है आपको कि हाँ आपने टॉप मॉडल नहीं लिया है, हाँ, ऊंचा मॉडल नहीं लिया है। बाकी रूफ रेल जो है वो भी ब्लैक कलर की प्लास्टिक की आपको मिल जाती है, बट ये अगेन मेटल के अंदर जो है वो दी गई है, प्लास्टिक में नहीं है, ये मेटल में दी हुई है। अगेन ये जो रूफ रेल है वो ब्लैक कलर की है और पर ये मेटल में है, तो ये काफ़ी अच्छी और काफ़ी रोबोस्ट है, लाइक इसको पकड़ के ये पूरी गाड़ी जो है वो हिल जाती है। अब यहाँ पर आपको कीलेस एंट्री वगैरह ऐसा कुछ फीचर नहीं मिलता है। गाड़ी के अंदर दो चाबी मिलती है, एक बिल्कुल बेसिक, एक के अंदर आपको स्विचेस मिल जाते हैं, रिमोट की मिलती है, और ये नाइफ वाली ही की है दोनों।
एक से आप लॉक करेंगे कार को और फिर इससे आप अनलॉक करेंगे और जो सेंटर में बटन है उसको अगर आप प्रेस करके रखेंगे तो आपकी गाड़ी ऐसे साउंड करने लग जाएगी। और लॉक बटन साथ में प्रेस कर देंगे तो जो हेडलैम्प्स हैं वो भी ऐसे आपके ऑन हो जाएंगे ताकि आप गाड़ी को जो है वो ढूंढ पाओ। और फ्रंट से कैसे लग रही है वो आप जो है वो यहाँ पर ऐसे इसके हेडलैम्प्स जो हैं वो देख सकते हैं। तो काफ़ी सही साथ जो है वो दिखाई दे रही है गाड़ी देखने में। अब इसको ऑफ कर दिया जाए तो यहीं से मैंने हेडलैम्प जो है वो भी ऑफ कर दिया। अगर मेरे को लॉक करनी है तो वापस से मैंने कार को लॉक भी कर दी। मैंने यहाँ पर आप लोगों को टर्न इंडिकेटर्स भी बता दिए। एक चीज़ अच्छी, ओ आर वी एम पे भी टर्न इंडिकेटर जो है वो एल ई डी के अंदर दिए गए हैं, बट ये ओ आर वी एम जो है ये फोल्ड अनफोल्ड खुद से नहीं होते हैं। अभी क्वार्टर पैनल ग्लास काफ़ी बड़ा है और सेवन सीटर वर्जन के अंदर आती है ये गाड़ी। पेट्रोल एंड डीजल दोनों ही इंजन के अंदर अवेलेबल है, मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों आती है। बट अगर आप डीजल के अंदर ऑटोमेटिक लेते हैं तो आपको टू व्हील ड्राइव ऑप्शन ही मिलेगा। बट अगर आप लेते हैं कि मेरे को फोर बाई फोर चाहिए तो डीजल के अंदर आप मैनुअल में फोर बाई फोर ले सकते हैं, बट ऑटोमेटिक ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। टोटल चार वेरिएंट जो है वो इस गाड़ी के साथ में आते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो अगेन आपको नया लोगो स्कॉर्पियो एन की बैजिंग एंड रेड के अंदर दिया गया है। चार पार्किंग सेंसर, बैकलाइट यहाँ पर दिया गया है, रिफ्लेक्टर है, नीचे स्टेपनी माउंट की गई है और यहाँ पर ये जो एग्जॉस्ट पाइप जो है वो मिल जाता है। पीछे से ये जो है काफ़ी ज़्यादा बड़ी लगती है, बस जो इसकी टेल लैम्प है वो वैगन आर की याद दिला देती है यार। ये चीज़ मेरे को थोड़ी सी लगी कि इसका डिज़ाइन जो है और ज़्यादा बेटर जो है वो किया जा सकता है। तो ऊपर स्टॉप माउंट लैम्प और शार्क फिन एंटीना स्पॉइलर भी आपको मिल जाता है। जेड टू में आपको स्पॉइलर वगैरह भी जो है नहीं मिलता है। यहाँ पे आप लोगों को डीफॉगर भी मिल रहा है, वाइपर भी मिल रहा है। दैट्स वाई मेरे को लग रहा है कि ये वैल्यू फॉर मनी है। इसमें सारी काम की चीज़ें जो है मिल जाती है। हाँ, कैमरा जो है वो डेफिनेटली इसमें नहीं मिलता है आपको, कैमरा आपको लगवाना पड़ेगा। ओके, गाड़ी लॉक है, अनलॉक की जाए और ये साइड में कुछ इस टाइप से जो गेट है वो ओपन होता है। काफ़ी बड़ा गेट ओपन होता है। लाइक इस पर्टिकुलर कार में साइड में तो सीट है नहीं, ये सीट जो है वो ऐसी है कि जिसको आपको गिराना पड़ेगा यहीं से, कुछ इस टाइप से। अगर ये साइड फेसिंग सीट होती तो ये गेट ऐसे खुलता तो अच्छा लगता, बट अगर मेरा ऐसा मानना है कि जब ये इस टाइप की सीट दी गई है तो गेट को ऊपर की तरफ खोला जाता तो काफ़ी बढ़िया जो है वो ऑप्शन होता। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको फ़ोन रखने का ऑप्शन मिल जाता है, इधर भी फ़ोन रखने का ऑप्शन मिल जाता है। ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट आपको दिया गया है, अगर आपको इन्फ्लेटर वगैरह यूज़ करना है तो आप कर सकते हो। और इसको ओपन करना इज़ नॉट ईजी टास्क. बाकी यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दिया गया है, छोटे छोटे दो बैग आप यहाँ पर रख सकते हो, बट ज़्यादा स्पेस जो है वो यहाँ पर नहीं है। ये टूल बॉक्स जो है वो रखा हुआ है। अब इस गेट को करते हैं बंद और अंदर जाके मैं आपको बताता हूँ क्या कुछ चीज़ें हैं। यहाँ पर ये टैंक मिल जाता है आप लोगों को और साथ ही ये डीजल लाइक कार है तो इसमें आपको ये डी एफ यूरिया जिसको बोलते हैं वो भी आपको डलवाना पड़ेगा। गेट काफ़ी हेवी है, काफ़ी बढ़िया जो है इस गेट्स की ओपनिंग होती है, कार काफ़ी वाइड है और साथ ही साथ इसमें फुटरेस्ट भी मिलेगा जो इसमें लगे हुए नहीं है। इस वेरिएंट के अंदर आते हैं स्टॉक, बट ये कार अभी बिल्कुल लाइक कंप्लीटली ब्रांड न्यू है, स्टॉक यार्ड से निकाल के वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए यहाँ पर जो है फुटरेस्ट लगे हुए नहीं है। बट इस वेरिएंट के साथ में जो प्राइस आप पे करोगे उसमें फुटरेस्ट भी लगे हुए आपको आएंगे और व्हील कैप भी लगी हुई मिल जाएगी। यहाँ पर अगेन ये सब पूरा हार्ड टच मटीरियल है, हार्ड टच प्लास्टिक है, स्पीकर्स दिए गए हैं, पावर विंडोज आपको डेफिनेटली मिल जाते हैं, बट ये जो क्वालिटी है ये इतनी कुछ खास जो है वो नहीं लगती है। अब आ गए अपन अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं एसी वेंट, एसी वेंट के ब्लोअर आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। टाइप सी पोर्ट मिलती है, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। इधर अगेन हैंडल बार दिया गया है, इधर आपको of course yellow light, sorry वाइट यहाँ पे आप लोगों को ये वाइट कलर की लाइट मिलती है। यहाँ पे ये रूफ जो है वो काफ़ी बढ़िया है, इधर आप देख सकते हैं। और ये हेडरेस्ट, यहाँ पे आप लोगों को पॉकेट्स दी गई हैं अलग से, इधर फ़ोन के लिए भी पॉकेट मिल जाती है। इधर भी आप लोगों को सेम ही सिनेरियो है। और ये आर्म रेस्ट दो कप होल्डर के साथ में। और एक चीज़ मेरे को अच्छी लगती है इस गाड़ी की, पीछे जाने का जो है ऑप्शन वो मैं आपको बताता हूँ। अगर ये बिना फुटरेस्ट के उतरते हैं तो काफ़ी नीचे फील होती है। अब ये खुल गई, अब अंदर आना और बाहर जाना है जो है वो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट जो है वो नहीं लगता है। अब मैं यहाँ पर जो है मेरी हाइट फाइव टेन है, तो मैं यहाँ पर ठीक ठाक लाइक फंस चुका हूँ, हाथ भी मेरा नहीं जा रहा है। बट अगर मेरे को पचास सौ किलोमीटर बैठ के जाना है तो डेफिनेटली बैठ के जा सकता हूँ, बट लंबा सफ़र जो है मैं वो यहाँ पर नहीं कर पाऊँगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इतना हेडरूम जो है वो मुझे मिल रहा है। और बाकी यहाँ पर भी हैंडल बार मिलता है, क्वार्टर पैनल ग्लास काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं, सीट बेल्ट भी आपको मिल जाते हैं पीछे वाले पैसेंजर के लिए, कोई एसी वगैरह जो है वो यहाँ पर नहीं मिलता है। चलते हैं जी वापस बाहर, बाहर आना इज़ नॉट ईजी टास्क. ये देखो थोड़ा सा चीज़ों का ध्यान रखा है, यहाँ पर ग्रिप दिए ताकि पैर रख के बंदा उतर सके। सब चीज़ें एकदम हार्ड फील होती है। सेंटर वाली सीट में जो है वो स्पेस काफ़ी बढ़िया है इसमें। अब चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या कुछ चीज़ें मिल जाती है। ओके, तो इधर आपको जो मिरर्स हैं उनकी आप लोगों को इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल्स मिल जाते हैं। दूर से देख लो, गेट जो है वो कुछ इस टाइप से दिखाई दे रहा है। और पास में आएंगे तो यहाँ पे सारे विंडोज़ के कंट्रोल्स, ये लॉक अनलॉक, यहाँ से आप मिरर्स जो है इनको लॉक कर सकते हैं। यहाँ से ये पकड़ के गेट को खोलेंगे। और speaker, one litre bottle holder, थोड़ा सा स्पेस, थोड़ी सी गाड़ी गंदी हो रही है यार, प्लीज़ इसको इग्नोर करना। यहाँ पे कोई भी बटन नहीं है, लाइक डेफिनेटली टॉप मॉडल के अंदर आते हैं बटन, उसका आपको वीडियो देखना है देख सकते हो, कई सारी वीडियो उसके ऊपर करिए। हाँ, यहाँ पे ये हेडलाइट लेवलर्स और साथ ही मैं चाबी निकाल के आपको सारी चीज़ें बताता हूँ। इसमें स्पीकर्स जो हैं वो सब चीज़ें तो मिलती है, एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले वगैरह सब चीज़ें मिल जाती है। लाइक बेसिक जो काम की चीज़ें हैं वो मिल जाती है, दैट्स वाई इसको मैंने वैल्यू फॉर मनी जो है वो कहा है। जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो डेफिनेटली आप लोगों को जो है वो मिलता है नॉर्मल वाला, लाइक एनालॉग जो है ये सब चीज़ें मिलती है। कार को मैंने ऑन कर लिया है और यहाँ पर आप देखो ये सारी चीज़ें जो है वो यहाँ से कंट्रोल करनी पड़ेगी। और यहाँ पर आपको वॉल्यूम रॉकर्स वगैरह और ये सारे जो कंट्रोल्स करने हैं यहाँ के वॉइस कमांड वाले फीचर वगैरह, तो वो सब चीज़ें जो है वो आप यहाँ से कंट्रोल जो है वो करेंगे। बीच में ये महिंद्रा का लोगो काफ़ी अच्छा लगता है देखने में, काफ़ी बढ़िया जो है वो फील जो है वो आती है। यहाँ पर आपको क्या कुछ चीज़ें दिखाता है तो मैं आपको ये बता देता हूँ। फ्यूल रेंज, बेसिक सारी डिटेल है यार, मतलब कुछ ऐसा सच ऐसा है नहीं कि आपको अलग से मैं बताऊँ। ये सेटिंग है, दैट्स ऑल. इधर आरपी मीटर, स्पीडोमीटर, तो काम का आपको जैसे माइलेज और ट्रिप ए ट्रिप भी, ऑडोमीटर, पेट्रोल कितना है, टेम्परेचर कितना है, वो सब चीज़ें जो है वो यहाँ पर आपको बता देगा। ऊपर वार्निंग लाइट जो है वो आ जाएगी। इधर आपको कंट्रोल्स मिल जाते हैं ओ आर वी एम के, इधर सॉरी अपने इंडिकेटर्स के, इधर सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं आपको हेडलाइट्स के। और यहाँ पर जो सारी चीज़ें हैं मैंने बता दी है आपको। स्टीयरिंग हाइट तो एडजस्ट हो रही है, रीच जो है वो एडजस्ट नहीं हो पाएगी यहाँ पे आपको। I am really sorry. यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस दिया गया है, वहाँ से आप बोनेट ओपन करेंगे, नीचे ये दो पैडल दिए गए हैं और सेफ्टी के नाम पे इसमें दो एयरबैग मिल जाते हैं, A B S C B D मिल जाता है, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मिल जाता है, traction control, hill descent control मिल जाता है। बट अगर आप Z4 मैनुअल वर्जन लेते हैं तो बहुत सारे सेफ्टी फीचर्स जो हैं वो कट हो जाते हैं। अब यहाँ पे आपको यू एस बी पोर्ट दो मिल जाती है जिसमें एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले आपको चलाना पड़ेगा। यहाँ पे होम पे आ जाते हैं तो ये जो स्क्रीन है इसका टच जो सेंसिटिविटी है वो काफ़ी बढ़िया है, बट जो यू आई है वो अभी तक वैसे ही चल रहा है जैसे अपनी एक्स यू वी थ्री हंड्रेड के आता है, अंदर के अंदर आता है, एक्स यू वी थ्री हंड्रेड के अंदर आ रहा है। तो वही सभी चीज़ें हैं कि इनको वो थोड़ा सा सुधारना चाहिए। Android Auto, Apple CarPlay, U S B, U S B video भी देख सकते हैं आप, और ब्लूटूथ ऑडियो जो है वो भी आप यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। फ़ोन, कार इन्फॉर्मेशन जो है उसमें देखते हैं क्या डिटेल्स है, तो यहाँ पर फ्यूल की और सर्विस की जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें आ रही है। फ़ोन अगर आपको कनेक्ट करना है तो वो आप जो है वो यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर एक डेडिकेटेड स्विचेस भी दिए गए हैं कॉल लेने के लिए, म्यूजिक के लिए, वॉल्यूम रॉकर्स, ट्यून सेट करने के लिए, रेडियो का, एसी के सारे कंट्रोल्स यहाँ पर मैनुअल में दिए गए हैं आपको। और साथ के साथ में यहाँ पर ऑटो ऑन ऑफ फंक्शन, ये हैजार्ड लैम्प को बटन, ट्रैक्शन कंट्रोल का switch, hill descent control, drive mode जो है वो भी आपको मिल जाते हैं। तो जिप जैप जूम मोड जो है वो यहाँ पर ड्राइव के आपको मिलते हैं। एयरबैग ऑन है या ऑफ है वो सब चीज़ें भी आपको बताएगा पैसेंजर साइड के लिए। अगर यहाँ देखेंगे तो एक छोटा सा ग्लव बॉक्स जो है वो आपको मिलता है। अगेन ये शायद कूलिंग, हाँ ऑफकोर्स कूलिंग फंक्शन के साथ में है, और ड्यूल टोन में ये हार्ड टच प्लास्टिक के साथ में ही जो है पूरा आपको डैशबोर्ड मिलता है। ऊपर manually I R V M but sunglass holder मिल गया है। यहाँ पे कोई लाइट नहीं, ओके यहाँ लाइट है। हाँ मैंने कहा यार ये क्या हो गया, यहाँ लाइट नहीं दी है, इधर कोई I R V M नहीं है, सॉरी मिरर नहीं है, वैनिटी मिरर, और इधर भी कुछ नहीं है। इधर आप लोगों को ये हैंडल मिलते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं बड़ी गाड़ी में ऊपर चढ़ने के लिए। और गियर बॉक्स की अगर बात करें तो पार्क, रिवर्स, न्यूट्रल और मैनुअल एंड ड्राइव, ये सारे मोड्स आपको मिलते हैं। यहाँ से इसको ये प्रेस करके आपको पीछे करना है। इस पर लेदर टच दिया है, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। ये मैनुअल हैंड ब्रेक, दो कप होल्डर, थोड़ा सा स्पेस इसके नीचे। यहाँ पर की रखेंगे तो चाबी शायद चार्ज हो जाएगी, पता नहीं। लाइक अगर आपकी ये उसके लिए है कि अगर आपकी चाबी की बैटरी लो हो जाए तो, पर इसके अंदर तो आती ही नहीं है ना, लाइक वो वाली चाबी, जो भी I don't know वो फीचर अगर आपको पता है गाड़ी के लिए तो मुझे बताओ, क्योंकि मेरे को अभी समझ में नहीं आ रहा है। गाड़ी बहुत कम टाइम के लिए है तो मेरे को प्रेशर में फटाफट से इस गाड़ी के ऊपर सारी चीज़ें आपको बता दूँ। तो ये थी गाड़ी, अभी इसको बंद करते हैं और मैं आप लोगों को इसका एक बार बोनेट बता देता हूँ कि बोनेट में क्या कुछ फीचर्स जो हैं वो आप लोगों को मिल जाते हैं कि अंदर चल के, और बाकी तो सब चीज़ें मैंने आप लोगों को बता ही दी है। अभी यहाँ से देखते हैं, सिर्फ लास्ट बट नॉट लीस्ट, और थोड़ा सा टाइट है ये, इट्स नॉट ईजी, बहुत ही ज़्यादा भारी बोनेट है यार, बहुत ज़्यादा भारी बोनेट है। बट इसमें इंसुलेशन प्लेट दी गई है ऑलमोस्ट सब जगह। ये देखो यहाँ पे भी इंसुलेशन प्लेट है, इधर भी इंसुलेशन प्लेट है। और ये इंजन जो है 2.2 लीटर का है, अराउंड 173 bhp की पावर, 370 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। ऑटोमेटिक अगर आप लेते हो तो डेफिनेटली आपको 400 एनएम का टॉर्क मिल जाता है, जो कि ऊंचे वेरिएंट्स में आता है। और काफ़ी अच्छी पैकेजिंग जो इसकी रखी गई है, रेडिएटर से गैप भी काफ़ी अच्छी है, अगर आगे से क्रैश होता है कभी गाड़ी का तो डेफिनेटली जो है इंजन को वो ज़्यादा हार्म नहीं करेगा। इधर सारे कूलेंट और जो वॉशर वगैरह के फ्लूइड्स वगैरह हैं वो सब टॉपअप करने के लिए दिया हुआ है। इधर आपका बैटरी पैक मिल जाता है आपको, और इधर ये वॉशर के लिए यहाँ पर फ्लूइड आप फिलअप कर सकते हैं। फिलहाल मेरी जो है एक्सरसाइज हो गई आज एक हाथ की।
बहुत ही ज़्यादा हेवी जो है ये इसका बोनट था। तो ये है Scorpio N Z four variant. इसमें अगेन मैंने आपको बता देता हूँ, पेट्रोल और डीजल दोनों में मैनुअल, पेट्रोल में ऑटोमेटिक, डीजल में ऑटोमेटिक। बट अगर आपको चाहिए फोर बाई फोर तो आपको डीजल में मैनुअल के अंदर फोर बाई फोर मिल जाता है। तो ये सारे वेरिएंट जो है वो आप लोगों को इस गाड़ी के अंदर मिलेंगे। टोटल पाँच वेरिएंट हो गए, हाँ चार नहीं, मैंने गलत काउंट करे थे, पाँच वेरिएंट मिलते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Until then bye bye, have a nice day, हाँ friends, drive safe, ride safe.